नमस्कार दोस्तों, आज मैं हूं स्वामी ब्रह्मानंद प्राकृतिक चिकित्सालय एवं योग केंद्र महेंद्रगढ़ हरियाणा में। तो देखिए, जैसे ही मैं यहाँ पर आया तो मेरे सामने एक टेक्निक प्रयोग की गई थी घुटनों के दर्द के लिए, और उस टेक्निक को मैंने लाइव अपनी आंखों से देखा और उससे बाबा जो हरिराम जी हमारे सामने हैं वो तुरंत चलने लग गई। मुझे बड़ा आश्चर्यचकित हुआ कि 89 इयर्स की ओल्ड एज में बाबा कैसे ठीक हो गए इस टेक्निक से, और वो भी एक ही दिन में और एक ही बार में। तो देखिए, मैंने बड़ा निवेदन किया बाबा से, और मेरे साथ डॉक्टर भंवर सिंह जी हैं, प्राकृतिक चिकित्सालय के संचालक, मुख्य चिकित्सा प्रभारी। उनसे मैंने निवेदन किया कि मुझे इस पर वीडियो बनाना है। क्यों? क्योंकि मैंने देखा यूट्यूब पर बहुत ही फेक वीडियो चलते हैं जो झूठा एक पॉइंट दिखाते हैं और कहते हैं कि आपका दर्द गायब हो गया। तो मुझे नहीं लगता ऐसा होता होगा, लेकिन यहाँ पर हमने जितने भी वीडियो बनाए हैं वो लाइव आपको दिखाए हैं, और वहाँ पर वो टेक्निक क्या है, वो विधि क्या है, वो आज हम डॉक्टर भंवर सिंह से जानेंगे कि कौन सी विधि है जिससे इंस्टेंट यानी तुरंत रिलीफ मिलता है, खासकर घुटनों के दर्द में। तो वो मेरी जिज्ञासा पैदा हुई, बड़ा निवेदन मैंने किया, बड़ा रिक्वेस्ट मैंने किया, और बड़ी मुश्किल से मैं ये वीडियो शूट कर पा रहा हूँ। और समय कम होता है डॉक्टर साहब के पास भी, बाबा के पास भी, मेरे पास भी, लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लगा कि ये विधि बताने के लिए तैयार है, क्योंकि कहते हैं ना, गुरु जो ज्ञान है वो ऐसे नहीं देता है, क्योंकि जो टेक्निक होती है वो डॉक्टर कभी बताना नहीं चाहता है, लेकिन ये हमारा सौभाग्य है, क्योंकि जो अनावश्यक लोग फैल रहे हैं, झूठे पॉइंट बता रहे हैं, झूठी विधियां बता रहे हैं, उनको उनको ध्यान में रखते हुए डॉक्टर साहब ने कहा चलो मैं आपको बताता हूं ये विधि, ताकि किसी का भला हो जाए, किसी को लाभ मिल जाए। तो देखिए, मैं निवेदन करता हूं डॉक्टर भंवर सिंह जी से कि वो विधि हमें करके दिखाएं। ये हमारा ट्रैक है नेचुरोपैथी सेंटर का, एक्यूप्रेशर ट्रैक है। तो डॉक्टर साहब आपका स्वागत है।
नमस्कार सभी को। आपको भी सादर नमन मेरा धर्मवीर जी कि आप आए और आपने आपके काफ़ी अनुरोध से आप मेरे को अपनी ओर ले आए इस बताने में। तो सबसे पहले मैं ये टेक्निक के बारे में बताना चाहूँगा कि पहले या तो गेट के पास दोनों तरफ के जो सरकंडे होते हैं या तो उसको पकड़ लें, या ऐसे ही कोई बना हुआ हो तो ऐसे उसको पकड़वा दें पेशेंट को, और फिर एक चुन्नी ले लें चुन्नी लेके घुटने के ऊपर से ये मापन कर ले कि दो अंगुल ऊपर, दो अंगुल ऊपर इसको चुन्नी को ऐसे बांध दे, ऐसे बांध के और फिर पीछे से इतना खींचे इसको कि एकदम से खून का दौरा ऊपर का ऊपर रह जाए।
जी, नज़दीक से
ये ये ऐसे लगा के मरोड़ी देके और फिर नीचे से लाके और फिर दो अंगुल ये नीचे, दो अंगुल नीचे लाके इसको और यहाँ पे ऐसे करके और फिर इसी तरह जो रोगग्रस्त जो स्थान है, जो ये घुटने वाला जो दर्द है, जो दर्द वाली जगह है, इस इसको केवल छोड़ दें और ऊपर से और नीचे से ब्लड का फ्लो वो बंद कर दें। और फिर इसको अच्छी तरह कस के और इसमें फिर पेशेंट को बैठने के लिए बोले। दोनों पैर बराबर रहेंगे समान स्थिति में और फिर बैठने के लिए बोलिए पेशेंट को।
हल्का सा,
एक बैठने में किसी को ज़्यादा घुटनों में दर्द है तो वो पीछे सहारा भी ले ले, पीछे आप पीछे आ जाओ, पकड़ भी सकता है पीछे, हाँ दिक्कत ना आए।
मतलब कोई पकड़ भी सकता है ताकि कोई पेशेंट को दिक्कत ना आए। कितना बैठना है?
धीरे धीरे बस इतना एक बार थोड़ा रोकने के लिए बोले कुछ सेकंड के लिए और फिर वापस पूर्व स्थिति में। अब धीरे धीरे फिर वापस एक बार रिलैक्स होके फिर दोबारा बैठने के लिए बोले, सहारा दे दो आप।
पीछे सहारा देना जरूरी है क्योंकि पेशेंट के घुटनों में दर्द है, एज भी ज़्यादा है, तो कहीं गिर ना जाए, इसलिए सहारे की जरूरत होती है।
हाँ तो ऐसे, हाँ जहाँ तक मुड़ा जाए मोड़ सकते हैं घुटने, वहाँ तक मोड़ लें, कुछ देर यहाँ रोके रखें और अब धीरे धीरे वापस आ जाएं।
देखिए कि, कितनी बार करना है?
ऐसे तीन तीन से पांच बार करवा दें ये।
अच्छा,
हाँ तीन से पांच बार करवा दें और फिर खोल दें।
एक घुटने में एक बार या दोनों घुटनों में एक साथ?
दोनों दोनों में अगर है तो दोनों में करवाइए, एक में है तो एक में करवाइए, दोनों में बारी बारी से,
एक साथ या एक एक करके? अच्छा, पहले एक में फिर फिर दूसरे में, तीन तीन बार।
फिर दूसरे जी ऐसे करवा के और फिर चलने के लिए बोले पेशेंट को।
जी
अब चल, चल
चल के दिखाओ बाबा एक बार आप। आप मैं देख रहा था स्टिक के सहारे आप चल रहे थे, लकड़ी के साथ आप चल रहे थे, अच्छे से चलिए बाबा, खुल के, बिल्कुल।
अब एक बार खोल के अच्छी तरह चलो पैर को।
बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बाबा कैसा फील हो रहा है आपको?
हाँ बहुत बढ़िया। ठीक।
जी
बहुत बढ़िया।
ठीक हो गया है?
ठीक होगा।
अच्छा जी, ये विधि ठीक है।
हाँ जी हाँ नस मैं ये उनको कहूँगा भाई ये मेरा घुटना में दर्द था और जो वहाँ मट्टी लगाई थी और मेरे मालिश करी थी नस पैंट दर्द हाँ हाँ ऐसे लाभ।
तो क्या कहोगे आप जैसे जो बुजुर्ग है, जो जिनके घुटनों में दर्द है, हम्म, तो इससे पूरा लाभ मिल गया। क्योंकि मैं भी आपसे प्रभावित हुआ था, मैंने देखा कि 89 ईयर के एक बाबा है, उनके घुटनों में प्रॉब्लम है, और जैसे ये मेरे सामने विधि की और बाबा जो लंगड़ा कर चल रहे थे, बैंत लेकर चल रहे थे, और बैंत लेकर चलने के बाद जब ये बैंत लेकर चलते थे और जब इस विधि को मैंने देखा और उसके बाद बाबा एकदम चल रहे थे, तो मुझे बड़ा अजीब लगा, बड़ा मतलब अच्छा भी लगा कि ऐसी टेक्निक भी हमारे पास, और ये करते ही बाबा को बड़ा अच्छा लगा। और देखिए आराम से चल लेते हैं।
और चलो।
और मैं स्पेशल धन्यवाद करता हूँ डॉक्टर भंवर सिंह जी का कि चिकित्सालय में ऐसे रोगियों के दुख दर्द ये दूर करते रहते हैं। और <clears throat> मैं निवेदन करूंगा डॉक्टर भंवर सिंह जी से कि उन्होंने इतनी अच्छी टेक्निक कैसे ईजाद की और कहाँ से इसकी खोजबीन की, क्योंकि ये टेक्निक हमने पहली बार देखी है नेचुरोपैथी सेंटर में। जी डॉक्टर साहब।
धन्यवाद आप मत बोलिए, धन्यवाद मैं बोलूँगा तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आप कहीं ना कहीं हमारा प्रचार ही कर रहे हो आप।
और मैं <clears throat> आपके अनुरोध से मैं मान गया, आपने मेरे को अपने कॉन्फिडेंस में आपने ले लिया, इसके लिए धन्यवाद तो मैं करना चाहूँगा आपका कि आपने अपने फेवर में मेरे को लिया और ये वीडियो बनाने के लिए वो किया।
जी।
मैं ये वीडियो बनाने का बस केवल ये था जी, मैं आज तक आपने देखा होगा मैं सोशल मीडिया पे नहीं आना चाह रहा था, बाकी आपके अनुरोध पर और आपने जो कन्विंस किया मेरे को जिस हिसाब से कि आपने बताया कि और भी बहुत सारे फेंक ये वीडियो बनती है, तो मैं कहना चाहूँगा कि ये जो वीडियो जो बनाते हैं आजकल, जिसको कोई नॉलेज नहीं है, अननॉलेजफुल, और न कोई डिग्री है न कोई डिप्लोमा है, कोई ऐसे अब वो कहते हैं ना कि देखा दाखी साजे योग छीजे का है बाडे रोग।
<laughs> डिग्रियाँ। बहुत बढ़िया।
तो एक देखने से है ना, देखने से हम रोग को ठीक नहीं कर सकते। रोगी की प्रकृति भी जाननी होती है, प्रवृत्ति भी जाननी होती है, और एक शरीर का कौन सा अंग कितना मूवमेंट में है कितना नहीं है। अब घुटनों का दर्द तो एक ऐसा ये जगह है कि सबसे ज़्यादा मूवमेंट अगर शरीर का होता है तो वो घुटनों का होता है। और घुटनों के हम ऐसे बना देते हैं वीडियो कि इसमें ये एक्सरसाइज करने से, ये एक एक्सरसाइज करने से घुटनों का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाता है, तो ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होता है।
हाँ, मैंने देखा है कि सिर्फ़ एक पॉइंट दबाते हैं।
क्योंकि क्योंकि इसमें क्यों, हाँ, क्योंकि इसमें देखना पड़ता है। अब घुटनों में दर्द है तो वो क्या किस लिए है। कई तो ऐसे करवा देते हैं, एक्सरसाइज करवा देते हैं, लिगामेंट्स की जो होती है उस लिगामेंट में कितना मूवमेंट देना है कितना नहीं देना है वो भी ध्यान देना होता है।
हम्म, प्रॉब्लम बढ़ जाए।
तो लिगामेंट का नॉलेज ही नहीं, लिगामेंट का नाम नहीं जानते लोग, वो एक्सरसाइज बना बना के लाखों रुपए कमा लेते हैं, इसमें अपना धंधा बना रखा है। तो ऐसा न करके, और ये जो मैंने आपको टेक्निक बताई है, इस टेक्निक से केवल ऑपरेट नहीं हुआ हो, घुटने का ऑपरेशन नहीं हुआ हो, फ्रैक्चर नहीं हुआ हो और लिगामेंट की दिक्कत नहीं हुई हो, तो और सभी में आप ये अगर प्रत्यारोपण के लिए बोल दिया हो किसी ने घुटने का, तो अगर हम ये करवा दें तो तुरंत आपने देखा होगा बाबा पहले चल रहे थे, कैसे चल रहे थे, और ये टेक्निक करते ही बाबा का पैर कैसे उठने लग गया था।
हाँ। जी। जी।
तो ऐसे हमने सैकड़ों रोगियों को हमने ये किया है।
ठीक है।
और इससे देखिए इसमें फ़ायदा क्यों होता है, जो मैंने बताया आपको कि ये जो करके दिखाया, इसमें दोनों तरफ से ब्लड का फ्लो मैंने रोका था। तो एक्चुअली दर्द घुटनों में होता किस लिए है, मोस्टली जो कार्टिलेज ये जो जगह होता है मूवमेंट वाली, सबसे ज़्यादा मूवमेंट वाली शरीर की घुटना होता है, और घुटनों में अल्प मात्रा में जो रक्त के साथ ब्लड ये ये जो यूरिक एसिड का जो जमाव होता है ब्लड में आ जाता है, वो इस जॉइंट को घेर लेता है।
घुटनों में। हम्म हम्म। टॉक्सिन। जी जी। हम्म हम्म हम्म। घेर लेता है।
इसमें जॉइंट में अल्प मात्रा में वो रुक जाता है, और वो रुक रुकते रुकते काफ़ी समय तक फिर वो एक ठोस में रूपांतरित हो जाता है, तरलता से और ठोस में रूपांतरित हो जाता है, जिसको एलोपैथ में कैल्स का नाम दिया गया है।
जी। हम्म। ठोस में। हम्म। अच्छा।
तो वो एक कैल्स का वो एक हड्डी का रूप धारण कर लेता है।
जी।
तो वो उसको जब हम ये ब्लड का फ्लो रोकेंगे तो वो वहाँ से अल्प मात्रा में वहाँ गर्माहट मिलेगी, गर्माहट मिलकर फिर वो रक्त के साथ संचालित हो जाएगा, रक्त संचालित हो जाएगा और वो अपना मेल्ट होने में रूप हाँ जल्दी मेल्ट होने लग जाएगा और रोगी को तुरंत इमीडिएटली आराम मिल जाता है, आपने देखा होगा।
जगह छोड़ दो। ओ ठीक, जल्दी मेल्ट होने लग जाएगा। जी डॉक्टर साहब, आपने इतनी अच्छी साइंटिफिक विधि से समझाया, रियली में ही ऐसी कोई बात किसी वीडियो में नहीं समझाई जाती कि इस टेक्निक के पीछे साइंस क्या है।
हाँ, और इसमें मैं आपको एक बात और भी बताऊंगा, एक्सरसाइज के लिए सबसे बेहतरीन एक्सरसाइज यही है कि इसमें हमने ऐसे किया था, एक बार दिखाएं अपने कैमरामैन को, तो इसमें ऐसे जैसे मान लो ये ये करके बस इतना इतना करके ये ये एक्सरसाइज कर लो।
दूसरा आप जी। हम्म। तो देखिए, आप जानना चाहते हो कि वो कैसा कपड़ा था, कितना लंबा कपड़ा लेना है, कितनी गांठें लगानी है, वो सब जानकारी आप यहाँ पे।
तुरंत। ये सभी कर सकते हैं, घर पे भी कर सकते हैं, ये किसी का सहारा लेके, परिवार के किसी सदस्य का सहारा लेके हम ये कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं।
लेकिन डॉक्टर साहब हम लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक बार यहाँ सीख ले आके तो अच्छा है, क्योंकि बाबा हरीराम भी मेरे को बताया था कि पिछले 10, 15, 20 सालों से परेशान थे, काफ़ी जगह ये घूमे, एलोपैथी में, अलग अलग एक्यूप्रेशर में, पता नहीं कहाँ कहाँ गए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अगर प्रैक्टिकल करवा के देखना चाहें तो आके देख भी सकते हैं, हम उसका कोई चार्ज नहीं करते।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ मतलब किसी को लगता है कि मेरे घुटने में प्रॉब्लम है।
हमारा दे, हाँ हमारा देख सभी को प्रकृति से जोड़ने का ध्येय है, हमारा प्रकृति के साथ जोड़ने का रहता है। प्रकृति से हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रकृति के साथ समावेश बना के चलें लोग, ये हमारा ध्येय।
जी बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने इतनी अच्छी बात बताई, बाबा हरीराम को पूरा फायदा मिला। और मैं बाबा का भी, Drbhanwarsingh जी का भी, पूरे चिकित्सालय परिवार का भी धन्यवाद ज्ञापित करता हूं, जिन्होंने इतनी अच्छी जो गुप्त टेक्निक थी उसको उजागर किया, उसको सबके सामने रखा।
मैं मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि आपने जो वीडियो बनाया इसको लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा अनुरोध करूँगा कि मैं इसको इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने कमेंट्स साझा करें, सभी के साथ साझा करें।
जरूर जी, मतलब डॉक्टर साहब का भाव ये है कि क्योंकि अच्छी जानकारी जो है वो फैलनी चाहिए, है ना।
जी।
और क्योंकि बुरे जो लोग हैं या गलत वीडियो बना रहे हैं, ऐसे एक पॉइंट बता दिया किसी से घुटने का दर्द ठीक हो गया, ऐसा कभी हो सकता है क्या? सिर्फ एक पॉइंट से एक मिनट में वो दो दिन यो सीखते हैं टेक्निक एक्यूप्रेशर की, उसी में वीडियो बना देते हैं तो लोग प्रभावित हो जाते हैं।
हाँ, नहीं उसमें हाँ, उसमें घुटनों के दर्द वाले पेशेंटों को फायदा हो न हो, उन लोगों को फायदा जरूर है, क्योंकि उनको उनको आजकल मैं देखता हूँ, मेरे को अभी पता लगा कि ये आजकल भी हाँ वीडियो से वो बताते हैं, वो लोग उन लोगों के पास जाके भी आते हैं।
अच्छा, आपके पास आते रहते हैं ऐसे लोग,
मेरे पास बहुत सारे पेशेंट आते हैं, वहाँ जाकर फिर आ जाते हैं कि जी हम वहाँ पे हजारों रुपए दे आए, हमने वहाँ वो वीडियो देखा था उनका, तब हम ये देख के आए।
आए हैं काफी परेशान होके।
तो मैं ये नहीं कहना चाहूँगा कि आप उनसे वो मत करिए या मैं बता रहा हूँ वो सही है। नहीं, आप एक बार इस विधि को, ये जो टेक्निक मैंने बताई है, इस टेक्निक को आप जिनके घुटनों में दर्द है वो एक बार इसको करके देखें और फिर अपना वो आप उस पर विवेचना करें कि ये ठीक है, कैसी है। आप खुद स्वयं कर सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, मैंने देखा है यहाँ पर मैं आता रहता हूँ और मतलब हजारों हजारों रोगी रोगी जो हैं आपके यहाँ से ठीक हुए हैं और आप भी नई नई टेक्निक सीखते रहते हैं क्योंकि आपका भी 20-25 साल का एक लंबा अनुभव रहा है। तो ये जो चिकित्सा है ये अनुभव के आधार पर ही ज़्यादा होती है। तो डॉक्टर साहब ने एक इसमें जीवन को जिया है और ऐसे थेरेपिस्ट भी इन्होंने तैयार किए हैं और लगभग डेली घुटनों के मुझे बताते हैं डॉक्टर साहब आठ दस पेशेंट सुबह से आए आते रहते हैं यहाँ पर और सभी यहाँ पर ठीक होके गए हैं।
जी।
किसी में समय ज़रूर लग सकता है लेकिन यहाँ पर ठीक हुए हैं, पूरे प्रॉपर चैनल से यहाँ पर उपचार किया जाता है।
जी, आपका एक बार पुनः तहे दिल से आभार आपका कि आपने हमें समय दे के हमें।
जी जी आ, धन्यवाद जी। मैं नंबर बता देता हूँ डॉक्टर साहब के, आप डायरेक्ट कांटेक्ट भी कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिख दूंगा eight six eight three double eight one two seven two. इन नंबर पर आप कॉल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं क्योंकि डॉक्टर साहब बिजी रहते हैं, अभी भी डॉक्टर साहब को कहीं जाना है। तो आज के लिए इतना ही, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।